कल के वीडियो में मैंने आपको बताय था UPPGT 2020 के जो वेकिंसी जाने वाली है उसमें सोशोलोजी का सेलेवस क्या होने वाला है तो सेलेवस अब आपने जान लिया तो अब आपको क्या चीज जाननी है कि जो एक्जाम होगा उसका पैटर्न क्या होता है प्लस आपको पता करना है कि आपको कहा से प्रपरेशन स्टार्ट करनी है ठीक है क्या करना है सबसे पहले हम समझेंगे एक्जाम पैटर्न क्या होता है तो अगर मैं बात करूँ एक्जाम पैटर्न की तो जो PGT का एक्जाम होता है इसमें आपको टोटल मिलते है 125 क्वेशन कितने 125 क्वेशन होते है ठीक है और ये जो भी questions होते हैं ये सारे कि सारे objective होते हैं मतलब आपको जो option वाला four options होते हैं उनमें से आपको choose करना होता है और ये related किस से होते हैं तो ये related होते हैं आपके subject से सारे questions आपके subject से related होते हैं जो इसका main चीज है जैसे आप NTA की preparation करते हो तो उसमें paper 1 बगरा भी होता है बाकी आप assistant professor की करते हो तो उसमें GS से questions आते हैं लेकिन जो PZT का exam है इसमें subject से questions होते हैं लेकिन अगर हम sociology की तयारी कर रहे हैं तो sociology एक ऐसा subject है जिसमें की खुद ही अपने आप में ही उसका syllabus में ही GKK, GS के बहुत चारे questions आ जाते हैं जैसे कि समविधान के आपको काफी सारे articles पढ़ने पढ़ सकते हैं जो new new amendment हुए हैं वो सारे पढ़ने पढ़ सकते हैं कुछ current के sociology है वो पढ़ने पढ़ सकते हैं उतना जादा नहीं लेकिन अब चुकि जो महिलाओं से rated हो गया कोई पिछडा work से related हो गया कोई SC SC से related हो गया कुछ family से related कोई law आ गया तो वो सारी की सारी चीज़े आपको फिर इसमें पढ़ने पढ़ सकती हैं तो उसको आप GKGS क अपार्ट मान सकते हो या फिर उसको आप subject हो sociology subject की preparation अगर आप कर रहे हो तो अपने आप में ही इसका syllabus काफी जादा washed है ठीक है बहुत जादा विस्तरत है अब second चीज़ आपको जो जाननी है कि preparation कहां से start करें और कितना time आपको चाहिए तो अगर मैं time की बात करूं तो मैं अ मेरा जयार्फ निकल चुका था एंड मुझे sociology पढ़ते हुए लगभग one year हो गया थे तो उसके बाद फिर पंद्रा दिन मैंने डट के बिलकुल अपना 100% देते हुए preparation करी एक्जाम दिया था तो उसके बाद फिर मेरी rank काफी अच्छी आई तो आपको क्या करना है कि आपक प्रिशन कर रहे हो अगर आप national level पे कोई exam निकाल चुके हो या उसकी प्रिवेशन कर रहे हो तो फिर आपको इसके लिए बहुत जादा वरीड होने की ज़रूत नहीं है लेकिन अगर आप फ्रिशर हो आप एमे करने के सीधे बाद इसकी प्रिवेशन करना शुरू कर रहे ह तो आपको कम से कम one year का time चाहिए होता है PGTA प्रिवेशन के लिए PGT में उतना जादा tough नहीं होता है लेकिन इसमें competition बहुत जादा होता है competition level मैं कहूंगे इसमें NTA से भी hard होता है एक seat के लिए आपको बहुत जारे candidate दावेदार मिल जाएंगे तो आपको उन सब से आगे नि जो मैं suggest करूंगी कि आपको सबसे पहले NCRT पढ़नी चाहिए ठीक है अब NCRT में सारी बुक सब मत लेके बैठ जारा NCRT की जो sociology की बुक है क्या पढ़ने आपको सबसे पहले NCRT की जो sociology की बुक है कौन से class की आपको 11th की पहले पढ़नी है फिर आपको उसके बाद 12th की जाती है वो आपके पास है तो वो आपको पढ़ लेनी है अब उस बुक मे उतना जादा的 ठूमे नहीं होगा जो कि 12th की बुक होगी उतना ज्यादा ठेथ नहीं होगा लेकिन वहां से आपको क्या help मिलेगी वहां से आपका जो definition है कई बार होता है कि कोई book होती है तो उसमें सारी definition नहीं होती है अच्छा PZT में कई बार ऐसे question आ जाते हैं जो बिल्कुल अलग होते तो आपको कई सारी books मिला करके पढ़नी पढ़ेंगी तो पहली चीज़ आपको पढ़नी है NCRT की 11th 12th की book इसको पर्चेस करने की जरूत नहीं है यह PDF form में आती है अब सर्च करेंगे गूगल पे तो आपको मिल जाएगा NCRT sociology 11th या फिर NCRT sociology 12th तो वो आप सर्च करिए और वो डाउनलोड कर लीजिए फोन में या लैपटॉप में तो शुरुवात कर दीजिए वहाँ से आपकी आजाएगी basic understanding अगर आप बिल्कुल शुरू से शुरू करना चाहा रहे हो तो इससे आपकी understanding आजाएगी फिर आपको क्या करना है अगर कोई 12th की आपको book मिल जाती है तो वहाँ से जितनी भी new new definition आपको दिख रही है जितनी भी परिभाशाएं दिख रही है वो सारी के सारी एक जगे पर note करते जाना है अब उसको आप क्या कर सकते हो चाहो तो ऐसे as a chart के through note कर सकते हो क्योंकि चार्ट में भी आप फिर आपने note कर लिया है फिर आप डेली उसको रट रहे हो तो वह भी एक तरीके से अच्छा रहेगा या फिर जैसे मैंने किया था कि आप mind map का सहरा ले सकते हो mind map के true आप चीजों को note करोगे तो आपको जल्दी भी आदोगा प्लस वह चीजे ज्यादा दिर तक mind में रहेंगी तो वह चीज भी कर सकते हो अगर आप बोलोगे तो mind map टेकनिक में आपको बता दूँगी कैसे इसको क्या करना होता है तो थोड़ा सा उससे जल्दी effectively आप notes एक तो कर सकते हो दूसरा आपको वह चीजे रिवाइस करने में recall करने में ज्यादा help करेंगी तो ऐसे करके सबसे पहले आपको 11-12 के standard का complete करना ठीक है जब इतना आपका हो जाएगा तो उसके आगे का फिर क्या करना है वो चीज मैं आपको बताऊंगी अभी आपको starting point क्या करना है आज सबसे पहले इन दोनों के PDF डाउनलोड करनी है और वहां से आपको study करने लग जाना है क्यों क्योंकि इस बार का जो exam है वो जैसे पिछली बार का भी एक calendar जारी किया था माधिमीक सिचा चैन बोड ने तो उनलोग का जो calendar था उसको अगर आप ध्यान से देखो तो उनलोग का ये था कि one year में exam करवा देना है तो अब अगर मालो आपका vacancy अक्टूबर में आती हैं तो अगर वो लोग one year में करवाना चाहेंगे तो आपका जो exam है वो 2021 में यानि 2021 में हो जाएगा तो फिर आपके पास कितना टाइम बच रहा है one year अब मालो डिले भी करते हैं तो भी अपने आपको तो prepare करना ही है न one year मान के ही चलो ठीक है कि अगर वो लोग करवा रहे हैं ये नहीं कि उन्नों लोगोंने date declare कर दी तब हम पढ़ाई करने लग रहे हैं क्योंकि फिर तब ब बहुत जादा पीछे पिछड जाओगे बाकी लोगों से ये जो PGT का एक्जाम होता इसमें एक एक question एक point बहुत जादा मायने रखता है क्योंकि competition मैंने बताया competition level बहुत जादा होता है तो आपको अभी से लग जाना है और अभी से अपनी preparation पर ध्यान देना है तो I hope आपको selection पका पका हो जाएगा तो ऐसे ही पढ़ते रही है अपने गुल की तरफ अगे बढ़ते रही है वीडियो देखने के लिए thank you so much and all the best to everyone